Hi everyone, welcome to Global Online. So, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NTA UGISnet 2023 examination के बारे में. So, आप में से बहुत से students ऐसे हैं जो कि अपकमिंग examination देने के बारे में सोच रहे हैं and अभी official notification का इंतजार कर रहे हैं. So, students, आप लोगों के लिए ही ये वीडियो में लेकर के आई हूँ. बहुत ही ज़ादा informative वीडियो है तो जरूर इसको आप लोग एंट तक देखते रहेगा. So, सबसे पहले तुम्हें आप लोगों को ये बता दूँ कि अभी तक UGISnet 2023 examination से related कोई भी official notice NTA के त्वारा जारी नहीं किया गया है. And इस वीडियो में हम लोग most expected dates के बारे में बात करने वाले हैं. So, वीडियो पर आगे जाने से पहरे students आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो भी expected dates आज में आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ. ये जितने भी UGISnet के previous exams हुए हैं, उन सब चीजों को उस पूरे schedule को ध्यान में रखते हुए ही, ये expected dates आज में आपके सामने लेकर के आई हूँ. और इन expected dates की मदद से ही आप लोगों को एक idea हो जाएगा कि कब आपका exam हो सकता है और कैसे आपको आज से ही अपनी तयारी शुरू कर देनी चाहिए. ज़रूर इस वीडियो को देखेगा बहुत ही जादा informative वीडियो है. तो इसी के साथ आप लोगों के लिए एक बहुत important information में ये भी लेकर के आई हूँ कि students आपको पता होगा UGCnet paper 1 जो होता है ये सभी उमीदवारों के लिए common and compulsory paper होता है और ये वही paper है जो कि आपको J.R.F. लेने में मदद करेगा. तोड़ा सा smart work अगर हम इसमें करेंगे तो बहुत easily हम अपना dream इसकी मदद से पूरा कर सकते हैं. तो paper 1 की तयारी के लिए हमने एक new and fresh patch launch किया है जिसमें कि हम आपको daily live lectures देंगे. तो बहुत से students English medium में paper की तयारी करते हैं और बहुत से students Hindi medium में paper 1 की तयारी करते हैं. तो आप दोनों ही तरह के students के लिए separate live lectures हम लेकर करके आते हैं. ताथ ही आपके लिए recorded video lectures भी मिलेंगे हर एक unit के. 60 plus mock test यहाँ पर हम आपको देते हैं जिसमें से कि as it is questions बहुत बार exam में पूछे जाते हैं. Last 10 year question paper हम आपको देते हैं with solution. Full syllabus notes यहाँ पर देते हैं जिसमें हर एक चीज़ को बहुत ही simple language में images और graph के साथ हमने present किया गया है. ताख ही आप लोग concepts को बहुत easily समझ सको. 2000 plus MCQ question bank हम आपको देते हैं जिसमें कि most expected, most repeated questions की series आपको मिलेगी solution and detailed explanation के साथ. यह वो question bank है जिससे कि आपकी final revision में बहुत जादा मदद हो जाएगी और इसमें से as it is questions भी exam में बहुत बार पूछे जाते हैं. तो इस complete paper one के course को join करने के लिए screen पर दिएगे कसे भी एक number पर whatsapp की मदद से ही आपको contact करना होगा. और इसके लिए आपको सरफ एक यवार फीस पे करनी है वो बिस सिरफ और सिरफ 4500 रूपीज. और लगातार दो साल तक के लिए आप इस course का benefit उढ़ा सकते हो. तो demo lectures और notes अगर आप देखना चाहते हो तो उसके लिए screen पर यहाँ पर आपको जो आप दिखना है global online इसका link description box में मिल जाएगा. आपको बिलकुल free में डाउनलोड कर सकते हो आप डाउनलोड कीजिए तेन store section पर जाकर के आपको search bar में लिखना होगा UGISnet 2023 paper one. यह जैसे ही आप type करोगे आपके सामने paper one का complete overview आजाएगा जो कि already मैं आपके साथ डिसकस कर चुकी हूँ. Then students आपको यहाँ पर content section पर जाना है जहाँ पर आप देख सकते हो paper one के separate unit wise folders बने होगे. And हर एक folder में free content भी available है जिसको आप देख सकते हों. यहाँ पर आपको 2000 plus mcqpdf बे मिल जाएगा previous year questions में मिल जाएगे. Bilingual अगर आप तयारी करना चाहते हो तो यह separate folder है. Pure Hindi lectures अगर देखना चाहते हो pure English lectures देखना चाहते हो तो recorded sessions भी यहाँ पर आपको मिल जाएगे. And daily live lectures भी हमारे app and YouTube बे आपको daily मिल जाएगे. तो जरूर आप इस course को students join कर लिजिएगा. इसी के साथ students अब बढ़ते हैं most expected dates की और की कब आपका exam हो सकता है. तो सबसे पहले जिस चीज़ का students इंतजार कर रहे हैं वो है official public notice. So official public notice आने के chances December 2022 के last week में है. Students अभी आपको पता है कि December आधा खतम हो चुका है. तो हम लोग यही expect कर रहे हैं कि 25th December से लेकर के January के first week यानि कि जादा से जादा हम मान कर चलें 10th January 2023 तक जो है आप लोगों का next examination का official notice एंटी जारी जरूर कर देगा. तो आप लोग यह समझके चलिए कि one month के अंदर अंदर आप लोगों के पास official notice होगा. आप लोगों के पास यह final dates हो सकती है कि कब आपका exam होगा. उसके बाद online application forms भी January में release हो जाएंगे जो की most probably February end तक चलते रहेंगे. And examination के dates जो हैं वो मे और जूर में रहेंगे. Students, यह मैं आप लोगों को आज 100% surety के साथ बोलती हूँ कि इस पार का जो आपका examination होगा and उसकी साथ ही जो आपके exam होगा वो में मन्त के end में या फिर जून मन्त में जरूर complete हो जाएगा. इससे जादा late exam इस पार NTA बिलकुल भी नहीं करवाएगा क्योंकि already बहुत से moth cycles हो चुके हैं. बहुत ही late पहले ही यह process चल रहा है COVID की वजा से. तो NTA इस पार NTA जैसे की students को वादा भी किया है कि वो इस पार students को next यानि कि 2023 में next year exam दो बार conduct करवाएगा. तो एक बार exam आप लोगों का June में होगा and एक बार आप लोगों का exam December 2023 में जरूर होगा इस चीज का NTA ने वादा किया हुआ है. तो आप लोग यही expect करके चलिए कि May end और June 1st week तक आप लोगों का exam जरूर हो जाएगा. तो आप लोगों को समय बर्बाद नहीं करना है. तो आपको separate folders मिल जाएंगे. Global Online हमारे app का नाम है और इसका link भी आपको description box में मिल जाएगा. So I hope अज की वीडियो आप लोगों को helpful लगी होगी. So आज ही तयारी शुरू कर दीजिए. All the best and thank you so much for watching this.